नमस्कार, आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस ऑनलाइन क्लास में हम पढ़ेंगे मनुष्य में पाचन। मनुष्य के पाचन के ऊपर हमने पहले से ऑलरेडी दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं, अब हम उससे आगे कंटिन्यू करते हैं। आज के इस लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे मनुष्य के अंदर पाए जाने वाले दांत और उनकी विशेषताएं और उनके प्रकार। तो चलिए शुरू करते हैं। कल हमने पढ़ा था कि मुख गुहा के तीन भाग होते हैं और उसमें तीसरा भाग हमने पढ़ा था दांत। तो मनुष्य में पाए जाने वाले दांत हैं, तो मनुष्य के मुख गुहा के अंदर जो दांत पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं मसूड़ों के अंदर। तो मसूड़ों के अंदर जो दांत है वो इस प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं, इस प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था होती है जिसमें दांत ये सॉकेट बने हुए होते हैं और सॉकेट के अंदर जो दांत है वो इस प्रकार से होते हैं। इनकी जो संरचना है वो इस प्रकार की होती है। दांतों की जो संरचना है, अंदर की संरचना है मसूड़ों के अंदर, वो इस प्रकार की होती है। तो मसूड़ों के बीच बीच में सॉकेट बने हुए होते हैं, एक तरह से गड्ढे नुमा संरचना होती है और उसके अंदर ये दांत व्यवस्थित रहते हैं। तो इस प्रकार के दांत पाए जाते हैं मनुष्य के अंदर, जो गड्ढों के अंदर धंसे हुए होते हैं, इन सॉकेट्स के अंदर फिट रहते हैं। तो ऐसे दांतों को कहा जाता है थिकोडोंट या फिर गर्तदंती। तो मनुष्य के दांतों की जो पहली विशेषता है वो है कि मनुष्य के दांत गर्तदंती या फिर थिकोडोंट होते हैं। फिर दूसरी विशेषता ये है कि मनुष्य के अंदर पाए जाने वाले दांत दो बार आते हैं। तो मनुष्य के दांत कैसे होते हैं? द्विबार दंती होते हैं। जैसे कि पहली बार जो मनुष्य के अंदर दांत आते हैं उन्हें कहते हैं अस्थायी दांत। उन्हें क्या कहते हैं? अस्थायी दांत। और मनुष्य के अंदर जब दूसरी बार दांत आते हैं उन्हें हम कहते हैं स्थायी दांत। अस्थायी दांत को इंग्लिश में कहा जाता है टेम्परेरी Teeth, स्थायी दांत को कहा जाता है परमानेंट Teeth. अस्थायी दांत का दूसरा नाम है दूध के दांत। अस्थायी दांतों का दूसरा नाम क्या है? दूध के दांत। स्थायी दांतों का तो स्थायी दांत ही नाम है, यानी मिल्की Teeth या फिर मिल्क Teeth.
तो मनुष्य के अंदर दांत है वो दो बार आते हैं। पहली बार जब दांत आते हैं तो उनकी संख्या होती है बीस और दूसरी बार जब दांत आते हैं उनकी संख्या होती है बत्तीस। तो वयस्क मनुष्यों के अंदर जो दांत आते हैं उनकी संख्या कितनी होती है? उनकी संख्या होती है बत्तीस। जब बच्चों के अंदर पहली बार दांत आते हैं उनकी कुल संख्या होती है बीस। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो मनुष्य के अंदर दांत दो बार आते हैं, ये मनुष्य के दांतों की दूसरी विशेषता हुई। अब हम आगे देखते हैं कि मनुष्य के दांत की तीसरी विशेषता क्या है। तो मनुष्य के दांत की तीसरी विशेषता ये है कि मनुष्य के अंदर जो दांत है वो विषमदंती होते हैं, यानी कि दांतों का आकार है या फिर दांतों की आकृति ये शेप है वो अलग-अलग होती है। सभी दांतों की आकृति है, सभी दांतों का आकार है वो एक समान नहीं होता है। कुछ दांत होते हैं वो आगे से ऐसे तीखे होते हैं और कुछ दांत होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं। तो मनुष्य के अंदर जो दांत होते हैं वो होते हैं विषमदंती। तो मनुष्य के अंदर कितने प्रकार के ऐसे दांत हैं, यानी कि उनका आकार के आधार पर मनुष्य के अंदर कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं। तो मनुष्य के अंदर आकार के आधार पर चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं, जिनको हम यहाँ पढ़ेंगे। तो चार प्रकार के दांत कौन-कौन से हैं, उनका क्या नाम है। तो सबसे पहला प्रकार है मनुष्य के अंदर दांतों का, उसे हम कहते हैं कृंतक। कुछ स्टूडेंट इसको कृतनक पढ़ते हैं, जो कि उच्चारण की दृष्टि से गलत है। इसका सही अनुवाद है, सही उच्चारण है कृंतक, जिन्हें हम कहा जाता कहते हैं इंसीजर, जिन्हें इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंसीजर। मनुष्य के दांतों का आकार के आधार पर दांतों का दूसरा प्रकार है वो है रदनक। तीसरा प्रकार है अग्रछवर्णक और चौथा प्रकार है छवर्णक। रदनक को इंग्लिश में कहा जाता है कैनाइन, अग्रछवर्णक को कहा जाता है परिमोलर और छवर्णक को कहा जाता है मोलर दांत। अब देखिए कृंतक दांतों का क्या काम है, रदनक दांतों का क्या काम है, अग्र छवर्णक का क्या काम है और छवर्णक का क्या काम है। तो कृंतक, कृंतक से ही स्पष्ट हो रहा है, क से आपको इसका कार्य लिखना है, कृंतक से काटना, यानी कृंतक दांतों का कार्य है काटना।
कटिंग करना। फूड की क्या करनी? कटिंग करना। तो कृंतक दांतों का कार्य है किसी भी भोज्य पदार्थ या फिर खाद्य पदार्थ को क्या करना? काटना। दूसरा प्रकार है दांतों का रदनक, और उसका काम है चीरना या फिर फाड़ना। तो कोई भी फूड मटेरियल है उसको चीरने या फाड़ने का काम कौन से दांत करते हैं? वो करते हैं रदनक दांत। तो इसका कार्य है चीरना या फाड़ना। दांतों का जो तीसरा प्रकार है उसका कार्य है भोजन को चबाना, च्यूइंग ऑफ the food. और चौथा कार्य है, चौथे प्रकार का जो दांत है उनका कार्य है बारीकी से चबाना। चौथे प्रकार के दांतों का क्या कार्य है? बारीकी से चबाना इसको। अब देखिए ये चार प्रकार के दांत हुए, आकृति के आधार चार प्रकार के दांत है और उनके कार्य। अगर हम बात करें कि छोटे बच्चों के अंदर ये कितने दांत होते हैं जो पहली बार आते हैं और फिर दूसरी बार आते हैं, तो उनकी संख्या क्या है? तो देखिए छोटे बच्चों के अंदर जो कृंतक दांत होते हैं उनकी संख्या होती है आठ, रदनक दांत होते हैं उनकी संख्या होती है चार, और अगर छवर्णक दांत हैं उनकी संख्या होती है शून्य या फिर जीरो, और छवर्णक दांत होते हैं उनकी संख्या वापस होती है आठ। और कुल मिलाकर छोटे बच्चों के अंदर दांतों की संख्या होती है बीस। तो आठ और आठ सोलह और चार बीस। अब देखो वयस्क मनुष्य या फिर बीस साल से ऊपर वाले मनुष्य के अंदर जो दांतों की संख्या होती है वो बत्तीस होती है, और उसमें कृंतक दांतों की संख्या होती है आठ, रदनक दांतों की संख्या होती है चार, अग्र छवर्णक की होती है आठ और छवर्णक की होती है बारह। तो इसकी संख्या कितनी होती है? छवर्णक की होती है बारह। तो इस प्रकार से कुल दांतों की संख्या हुई वो हुई बत्तीस। कितनी हुई? बत्तीस। तो वयस्क मनुष्य में जिनकी उम्र बीस साल से ऊपर है उनके अंदर दांतों की संख्या होती है बत्तीस, और छोटे बच्चों के अंदर जो पहली बार दांत आते हैं जिन्हें हम दूध के दांत कहते हैं, मिल्की Teeth कहते हैं, और उनकी संख्या होती है बीस। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और कृंतक दांत कितने होते हैं, अग्र छवर्णक दांत कितने होते हैं, रदनक दांत कितने होते हैं, छवर्णक दांत कितने होते हैं, छोटे बच्चों के अंदर कितने होते हैं और मनुष्यों के, बड़े मनुष्यों के अंदर या फिर वयस्क मनुष्य के अंदर कितने होते हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में हम पढ़ेंगे दांतों का दंत सूत्र, मनुष्य के दांतों का दंत सूत्र।
तो मनुष्य के अंदर दांत दो बार आते हैं और दोनों प्रकार के दांतों का दंत सूत्र हम यहाँ देखेंगे और क्या होता है दंत सूत्र वो भी हम समझेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे दंत सूत्र या डेंटल फॉर्मूला, दंत सूत्र या फिर डेंटल फॉर्मूला। अब देखिए मनुष्य के अंदर पहली बार आने वाले दांत है उन्हें हम कहते हैं दूध के दांत या अस्थायी दांत, और इसका दूसरा नाम है अस्थायी दांत, टेम्परेरी Teeth, मिल्की Teeth. और इनकी संख्या होती है बीस। कितनी होती है? बीस। इनकी कुल संख्या होती है बीस। अब देखिए मनुष्य के अंदर दांत है वो ऊपर के जबड़े में और नीचे के जबड़े में, दोनों जबड़ों के अंदर दांत पाए जाते हैं। अब देखिए ऊपर के जबड़े के दो भाग कर दिए जाए और नीचे के जबड़े के दो भाग कर दिए जाए तो कुल दांतों को हम चार भागों के अंदर बांटेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये ऊपर के दांतों की व्यवस्था इस प्रकार से, ये नीचे के दांतों की व्यवस्था है इस प्रकार से, यानी यहाँ पे इस प्रकार से दांत व्यवस्थित है इस प्रकार से, ठीक है। तो इनके हम कुल दांतों को हम कितने भागों में बांटेंगे? चार भागों के अंदर बांटेंगे। अब देखिए यहाँ पे कुल दांत हैं बीस। कितने दांत हैं? बीस। और उसके चार भाग करेंगे तो एक तरफ आएंगे पाँच, एक तरफ कितने दांत आएंगे? पाँच। अब देखिए इसको हम दो भागों में बांटते हैं तो इस तरफ जो दांत है वो है पाँच, इस तरफ दांत है वो पाँच, इस तरफ दांत है वो पाँच और इस तरफ दांत है वो पाँच। अब देखिए मुंह के अंदर कुल जितने भी दांत हैं उनके कितने भाग करने हैं आपको? चार भाग करने हैं। उसके बाद में देखना है कि एक तरफ कितने दांत हैं। ऊपर के जबड़े में एक तरफ कितने दांत हैं? एक तरफ है पांच दांत। कितने दांत हैं? पांच। अब हमने देखा था कि कुल दांत होते हैं बीस और उसमें कृंतक दांत होते हैं उनकी संख्या होती है आठ। रदनक दांत होते हैं उनकी संख्या होती है चार और चवर्णक दांत होते हैं, छोटे बच्चों की बात कर रहा हूं मैं, वो आठ और अग्र छवन अग्र छवर्णक दांत है वो नहीं पाए जाते हैं। तब ये यहाँ देखिए जितने भी दांत हैं उनको आपको पहले देखना है। अब देखिए बीस में से एक तरफ पांच दांत आ रहे हैं तो आठ में से कितने दांत जाएंगे? तो देखिए बीस के हम चार भाग करते हैं तो पांच आते हैं। उसी प्रकार से आठ के भी चार भाग करने हैं तो आठ के चार भाग करेंगे तो एक तरफ कितने आएंगे? एक तरफ आएंगे दो दांत।
एक और दो, दो हुए। उसके बाद में देखना है कि रदनक है उसके भी बराबर चार भाग करने हैं, तो एक तरफ कितना आएगा, एक आएगा। तो ये पहले वाले तो है कृंतक, ये दूसरे वाला एक है, हम मैं थोड़ा खुला लिख रहा हूँ, वो रदनक। और फिर देखिए इसी तरह से यहाँ आठ के दो दांत आए एक तरफ, तो यहाँ पे भी आठ है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, एक तरफ कितने दांत आएंगे, दो दांत आएंगे। तब यहाँ देखिए यहाँ पे भी दो दांत ये आ गए। अब देखिए एक तरफ जो दांत आए हैं वो आए कितने, दो एक दो, दो एक दो, यानी कि दो दांत एक कृंतक, दो दांत रदनक और दो दांत छवर्णक। अब आपको ध्यान रखना है कि छवर्णक से पहले अग्र छवर्णक आते हैं। छवर्णक से पहले कौन से दांत होते हैं, अग्र छवर्णक दांत होते हैं। तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट 212 नहीं लिखना है, यहाँ आपको पीछे वाली संख्या है उसके आगे जीरो लगाना है या फिर शून्य लगाना है। तो इस प्रकार से आपको जीरो लगा दिया। अब देखिए ये ऊपर वाले जबड़े के अंदर आधा भाग है, अब उसी प्रकार से नीचे वाले जबड़े के अंदर भी ऐसे कैसे दांत होंगे, तो सेम संख्या हम यहाँ लिख सकते हैं इक्कीस जीरो दो, इक्कीस जीरो दो। अब देखिए जितने दांत इस तरफ है उतने के उतने दांत इस तरफ है, और जितने दांत इस तरफ होंगे उतने के उतने दांत इस तरफ होंगे। तो इसका मतलब है हम इसको दो से मल्टीप्लाई करते हैं। इसमें आपको गुणा नहीं करना है, क्योंकि गुणा करेंगे तो इस प्रकार से उत्तर नहीं आएगा। इक्कीस जीरो दो अपॉन इक्कीस जीरो दो कट जाएंगे, इसका एक बनेगा इंटू दो मतलब दो बनेगा। लेकिन ये एक प्रकार से व्यवस्था का फॉर्मूला है कि किस प्रकार की व्यवस्था है, अलग-अलग प्रकार के दांत पाए जाते हैं। उनमें पहले वाले संख्या से हम पता चलेगा कि ये कृंतक दांत है ऊपर वाले आधे जबड़े में, और ये रदनक दांत है, ये अग्र छवर्णक दांत है, ये छवर्णक दांत है। तो यहाँ जीरो का मतलब है अग्र छवर्णक दांत नहीं पाए जाते हैं। छोटे बच्चों के अंदर जिसमें पहली बार दांत आते हैं तो दूध के दांतों के अंदर किस प्रकार के दांत नहीं पाए जाते हैं, अगर ये प्रश्न पूछ ले तो अग्र छवर्णक प्रकार के दांत है वो मनुष्य के अंदर नहीं पाए जाते। कैसे मनुष्य, मनुष्य के कौन से दांत, मनुष्य के अस्थायी दांत, मनुष्य के दूध के दांत। तो मनुष्य के दूध के दांतों के अंदर अग्र छवर्णक दांत नहीं पाए जाते, ये आपको ध्यान रखना है। अब उसी प्रकार से ये दूध के दांतों का फॉर्मूला हुआ। अब मैं समझाऊंगा आपको परमानेंट Teeth या स्थायी दांतों का फॉर्मूला, स्थायी दांतों का सूत्र।
ये आपको लिख लेना है कि मनुष्य के अंदर अस्थायी दांत होते हैं, उनका सूत्र क्या है। तो मनुष्य के अंदर अस्थायी दांत होते हैं, उनका सूत्र होता है इक्कीस जीरो दो अपॉन इक्कीस जीरो दो इंटू दो। मनुष्य में पाए जाने वाले अस्थायी दांतों का दंत सूत्र। अब दूसरे प्रकार के दांत हैं जिनका नाम है स्थायी दांत, permanent teeth. There are two types of teeth on the basis of shape, temporary and second is permanent. दूसरे प्रकार के दांत हैं उन्हें हम कहते हैं स्थायी दांत या फिर परमानेंट टीथ, और इनकी कुल संख्या होती है बत्तीस, जिसमें कृंतक, रदनक, अग्रछवर्णक, एक मिनट, और चौथा प्रकार है छवर्णक। अब देखिए कुल बत्तीस दांत हैं, उसके अंदर छवर्णक दांतों की संख्या होती है। मनुष्य के अंदर, वयस्क मनुष्य के अंदर जो परमानेंट टीथ होते हैं, जो स्थायी दांत होते हैं, उनमें कृंतक दांतों की संख्या होती है वो होती है आठ, रदनक दांतों की संख्या होती है वो होती है चार, अग्र छवर्णक दांतों की संख्या होती है वो आठ, और छवर्णक दांतों की संख्या होती है बारह। तो कोई प्रश्न पूछ ले कि कौन से प्रकार के दांत मनुष्य के अंदर जो अस्थायी दांत होते हैं, उन अ सॉरी स्थायी दांत होते हैं, परमानेंट टीथ होते हैं, उनके अंदर कौन से प्रकार के दांत सबसे ज़्यादा होते हैं, तो उनमें छवर्णक प्रकार के दांत हैं वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो छवर्णक प्रकार के दांत होते हैं वो होते हैं बारह। इस बात का आपको ध्यान रखना है, इस प्रश्न का आपको उत्तर ध्यान रखना है। फिर देखिए कि मनुष्य के दांतों को हम इस प्रकार से वापस चार भागों के अंदर बांट दें तो उसमें क्या होगा कि पहला वाला भाग है उसके चार भाग करेंगे, यानी आठ के चार भाग करेंगे तो कितने आएंगे, दो दांत आएंगे। फिर दूसरे वाला चार है उसके चार भाग करेंगे तो हर तरफ एक दांत आएगा, तो यहाँ एक दांत। फिर तीसरे वाला प्रकार है जिसमें आठ है तो हर तरफ कितने दांत, दो दांत। और फिर देखिए चौथे वाला प्रकार है बारह, तो बारह के चार भाग करेंगे तो कितने आएंगे, तीन तीन दांत आएंगे। तो अब यहाँ देखिए एक, दो और तीन।
पहले वाले जो दांत, दो दांत हैं उन्हें हम कहते हैं कृंतक। दूसरे वाला एक दांत है वो है रदनक। ये दो वाले दांत है, दो दांत है, उनको कहते हैं अग्रचवर्णक। और ये तीन दांत है उनको कहते हैं छवर्णक। तो ये कुल कितने दांत हैं? ये तीन दांत, ये दो पाँच और छः और दो आठ, यानी एक तरफ आठ दांत, दूसरी तरफ भी आठ दांत, तीसरी तरफ भी आठ दांत और चौथी तरफ भी आठ दांत, आठ सौ का बत्तीस। तो कुल कितने दांत हुए? कुल दांत हुए बत्तीस। तब यहाँ देखिए इनकी संख्या दो, इनकी संख्या एक, इनकी संख्या दो और इनकी संख्या तीन। तो इस प्रकार से फॉर्मूला बना इक्कीस तेईस। अब नीचे की तरफ भी एक तरफ जो दांत है वो कितने हैं? इक्कीस तेईस। अब देखिए जो दांत इस तरफ होंगे वहीं के वही दांत उस तरफ होंगे और उतनी बराबर संख्या होगी। तो यहाँ गुणा दो, मल्टीप्लाई का किस, किस संख्या से करेंगे? दो से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस इंटू दो, ये किसका सूत्र है? ये मनुष्य के अंदर स्थायी दांतों का दंत सूत्र है। तो मनुष्य के अंदर स्थायी दांतों का दंत सूत्र ये है और मनुष्य के अंदर अस्थायी दांतों का दंत सूत्र ये है। अब इससे स्पष्ट क्या होता है कि मनुष्य के अंदर जो दांत पाए जाते हैं वो अस्थायी दांतों की संख्या बीस होती है और स्थायी दांतों की संख्या होती है वो होती है बत्तीस। इसमें दूसरा अंतर ये है कि मनुष्य के अंदर जो अस्थायी दांत होते हैं उनके अंदर अग्र छवर्णक दांत होते हैं, वो एब्सेंट होते हैं, जबकि छवर्णक दांत दो दो हर जबड़े के अंदर हर साइड में होते हैं। फिर तीसरा अंतर ये है कि सबसे पीछे वाला जो परिमोलर, सबसे पीछे वाला जो मोलर दांत है वो इनमें नहीं पाया जाता, जबकि सबसे पीछे वाला मोलर दा-, मोलर दांत होता है वो अस्थायी दांतों के अंदर पाया जाता है, परमानेंट Teeth, Teeth के अंदर पाया जाता है। और उस परमानेंट Teeth को क्या कहा जाता है? उस परमानेंट Teeth या फिर उस मोलर Teeth को कहा जाता है विजडम Teeth या अकल के दांत। तो कौन से दांत को? सबसे पीछे वाले दांत। किसी भी जबड़े के अंदर सबसे पीछे वाले दांत होते हैं, जो एक एक दांत होता है उनको कहा जाता है अकल के दांत या फिर विजडम Teeth. अकल के दांत जो कि 20 साल की उम्र के बाद या फिर उम्र पर आते हैं, उनको क्या कहा जाता है? विजडम Teeth कहा जाता है। और इनकी कुल संख्या होती है चार, यानी एक तरफ पीछे वाले जबड़े के अंदर एक दांत, दूसरी तरफ एक दांत, कुल दो दांत और दो दांत नीचे वाले जबड़े के अंदर होते हैं। तो दो और दो कुल चार दांत। तो चार दांतों को हम कहते हैं अकल के दांत, विजडम Teeth कहा जाता है। और विजडम Teeth होते हैं वो छोटे बच्चों के अंदर नहीं पाए जाते, जबकि 20 साल की उम्र के बाद में ही निकलते हैं। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि अस्थायी दांतों के अंदर विजडम टीथ नहीं पाए जाते, जबकि स्थायी दांतों के अंदर विजडम टीथ पाए जाते हैं। इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। फिर अगले वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट भाग को, ग्रसनी को पढ़ेंगे हम अगले वीडियो के अंदर। तब तक आपने मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिए, ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप टाइम पे टू टाइम वीडियो देखते रहें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।